नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनोज और आप देख रहे हैं MJ automotive. जैसा कि आप सभी को पता है, कोरोना वायरस की वजह से पूरे देश भर में lockdown लगा हुआ है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप lockdown में अपनी car की केयर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहली tip में मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आप अपनी car को अच्छे से अंदर से क्लीन कर लीजिए और car को बाहर से अच्छे से वॉश करके सेफ जगह पे पार्क कर दीजिए।
दूसरी tip में मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपके पास आपकी car को पार्क करने के लिए कवर्ड पार्किंग नहीं है तो आप ऐसा करिए कि आप अपनी car को कवर लगा के पार्क कर दीजिए। उससे क्या होता है कि आपकी car के पेंट को आ, सेफ्टी मिलती है और वह डस्ट और धूप से बचा रहता है। नेक्स्ट tip के अंदर मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपकी car डायरेक्ट सनलाइट के कांटेक्ट में है तो आप अपनी car में से हैंड सैनिटाइज़र, डिओड्रेंट, चॉकलेट्स वगैरह निकाल लीजिए और अपने घर के अंदर रख लीजिए, क्योंकि डायरेक्ट सनलाइट के कांटेक्ट में होने की वजह से हैंड सैनिटाइज़र बस्ट हो सकता है और धूप भी आजकल काफ़ी पड़ रही है तो चॉकलेट्स मेल्ट हो जाएगी, जिसकी वजह से आपकी car के अंदर अननेसेसरी स्मेल क्रिएट होगी। नेक्स्ट चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप कोशिश करिए कि जो आपके car का फ्यूल टैंक है उसके अंदर ऑलमोस्ट फुल ही रहे फ्यूल, क्योंकि उससे होता क्या है कि जो आपने car का फ्यूल टैंक होता है उसके अंदर फ्यूल पूरा होने की वजह से उसमें रस्ट की दिक्कत नहीं आती है। tip के अंदर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपकी car काफ़ी टाइम से एक ही प्लेस पे पार्क है तो मेरा रिकमेंड ये रहेगा कि आप अपने car का जो हैंड ब्रेक है उसको ऊपर की साइड पुल करके ना रखें, क्योंकि उसकी वजह से जो अपनी car होती है मोस्ट ऑफ द car वो हैंड ब्रेक डायरेक्ट अपने रियर के जो व्हील्स होते हैं उसमें ड्रम ब्रेक से कनेक्टेड रहते हैं। अगर आप काफ़ी टाइम तक इसको ऊपर की साइड प्रेस करके रखेंगे तो अपने ड्रम ब्रेक के जो पैड्स होते हैं वह चिपकने के चांसेस रहते हैं। तो सिंपली आप क्या करिए, अपनी car को एक सरफेस एरिया पे, प्लेन सरफेस एरिया पे पार्क कर दीजिए और उसके बाद अपने हैंड ब्रेक को नीचे प्रेस कर दीजिए और जस्ट अपनी car को फर्स्ट और थर्ड गियर में आप डाल दीजिए, जिसकी वजह से आपकी car मूव नहीं करेगी। नेक्स्ट tip के अंदर मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अपनी car को तीन से चार दिन के अंदर एक बार तो
Welcome to the Scorpio, your dream vehicle. Your car is a powerful vehicle. Please drive it carefully.
तो मैं बता रहा था कि आप अपनी car को तीन से चार दिन के अंदर एक बार तो स्टार्ट करिए, जिससे आपकी car की बैटरी चार्ज हो सके।
तो आप अपनी कार को पाँच से सात मिनट के लिए तो स्टार्ट करके रखिए, उसके साथ साथ आप अपनी कार का एसी भी ऑन कर दीजिए, जिसकी वजह से आपका कार का एसी भी वर्किंग प्रोसेस में रहेगा। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं अपनी कार में डिफरेंट टाइप पे पोजीशंस पे एसी को ऑपरेट करने के लिए रेगुलेटर रहता है, तो आप वन बाय वन करके सभी रेगुलेटर्स को चेक करिए। उससे क्या होता है कि जो अपने रेगुलेटर का अंदर का मैकेनिज्म होता है वो वर्किंग प्रोसेस में रहता है। नेक्स्ट tip में मैं आपको बताना चाहूँगा, जो आपकी कार की पावर विंडोज़ होती है तो आप क्या करिए, तीन से चार दिन के अंदर अपनी पावर विंडोज़ की स्विच की मदद से आप अपने कार के चारों डोर्स के मिरर्स को नीचे और ऊपर करिए। अपन को पूरा मिरर नीचे करना है, ठीक है। उससे होता क्या है कि जो अपनी पावर विंडोज़ की जो मोटर होती है डोर्स के अंदर, वह अच्छे से वर्किंग प्रोसेस में रहती है। नेक्स्ट tip में हम बात करने वाले हैं अपने कार के टायर्स की एयर के बारे में। तो मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि जब भी आपको मौका मिले घर से बाहर जाने का, तो आप अपने कार के टायर्स के अंदर हवा फिल करवा लीजिए। उससे होता क्या है कि आपके जो कार का नीचे की साइड से जो पार्ट होता है, अगर आपकी कार काफ़ी टाइम से एक ही प्लेस पे पार्क है तो वह टायर अपना नीचे की तरफ बैठ जाता है, जिसकी वजह से अपने कार के टायर का कटने के चांसेस रहते हैं।
नेक्स्ट tip में मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अपनी कार का विंडशील्ड और सारे मिरर्स को वीक में एटलीस्ट एक बार तो क्लीन करिए, क्योंकि क्लीन नहीं करने से उसके ऊपर ब्लैक स्पॉट्स पड़ सकते हैं।
नेक्स्ट tip में मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो आपकी कार के वाइपर्स होते हैं, आप इनको सिंपली ऊपर के साइड में खड़े कर दीजिए। उससे होता क्या है कि जो आपकी कार के वाइपर ब्लेड्स की रबर होती है, ये अपने कांच पे चिपकती नहीं है।
जैसे कि आपने देखा कि आप इन टिप्स को फॉलो करते हुए अपनी कार की केयर कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए and thank you for watching.
नमस्कार, मैं हूँ अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुँह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आँख, नाक और मुँह को हाथ से न छुएँ। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएँ। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुँह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए।